हेलो बच्चो वेलकम टू ग्रेड अपग्रेड आज हम लोग सीखने वाले हैं हम जो पिछले वीडियो में कंटीनियू कर रहे थे उसी चीज़ को आगे लेकर जाएंगे विचीज विचीज विची विटाउट टाइम पास के शुरू करते हैं और अगर आपको वीडियो समझ में आते होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और अपने जो फ्रेंड होंगे कॉमर्स के साथ उनके साथ भी क्या करिए इन वीडियो को शेयर कर दीजिए अब देखिए कोश्य नंबर 8 में क्या दिया है मुझे the rate of premium is 2% and other expenses are 0.075% मतलब हमारा कुस तो वैल्यू ह ठीके उसका हमें 2% क्या करना पढ़ रहा है rate of premium भरना पढ़ रहा है और 0.075% क्या करना पढ़ रहा है expenses भरने पढ़ रहे हैं a cargo worth rupees 350,100 is to be insured so that all its value and cost of insurance will be recovered in the event of total loss means जब total loss हो ना तो मेरी ये जितने भी values है ना वो सारे के सारे values क्या होने चाहिए मुझे recover करके मुझे मिलने चाहिए अब देखो मुझे एक चीज़ clear है यहाँ पर एक चीज़ लोगने क्या बोला है कि हम लोग यहाँ पर premium कितना बढ़ रहे है 2% हाँ मैं पता है कि हम premium किसका भरते है policy value का भरते है मतलब यहाँ पर policy value को मुझे क्या लेना पढ़ेगा x लेना पड़ेगा policy value क्या करना पड़ेगा x लेना पड़ेगा और साती साथ मुझे यहाँ पर क्या करना पड़ेगा मुझे यहाँ पर policy value का एक तो 2% premium भी है और 0.075% क्या है expenses भी है और मैंने क्या बोला कि मुझे इस हिसाब से मुझे मेरे को insurance करवाना है कि मेरे यह जो जितने भी values है न वो सब के सब क्या होना चाहिए उसके अंदर recover हो जाना चाहिए मतलब जितने भी values हमारे सामने discuss हो रहे है न एक तो अगर मुझे loss हुआ तो मेरे को 3,5,100 रुपया पूरा का पूरा चाहिए फिर मैंने जो insurance का 2% भरा मुझे वो भी चाहिए और उसके बाद यह जो मैं 0.075% रुपया expenses किया न यह policy लेने के लिए मुझे वो value भी क्या चाहिए मेरा वापस चाहिए ठीके मिन्स जितने भी खर्चे हो रहे हैं सारे खर्चे मुझे क्या चाहिए यहाँ पर पूरे के पूरे तरीके से वापस चाहिए तो यहाँ पर मैं क्या बोलता हूँ in short value को मैं assume कर लेता हूँ x ठीके in short value को assume क्या कर लेता हूँ x ठीके in short value मेरे लिए क्या हो जाएगा यहाँ पर x हो जाएगा अब मुझे पता यहां में मेरे लिए premium क्या हो जाने वाला है 2x upon 100 ठीक है और जो मेरे यहां पर other expenses है वो मेरे लिए क्या हो जाएगा 0.075 या 0.75 है which is 0.75% of किसका 0.7% which is insured value का ठीक है अब देखा अगर मुझे यहां पर total insured निकालना है total insured मतलब क्या मुझे कितना पैसा चाहिए तो मैं यहां पर क्या करूँगा मेरा जो property value है उसको plus करूँगा मेरे premium से और उसे मैं plus करूँगा मेरे हमारे other expenses से जिसको मैंने क्या किया उपर नीचे 100-100 से multiply कर दिया दुकर decimal calculate करना मुश्किल हो जाता है न सो यहां पर मैंने क्या किया भी आपको क्या करना है पता है क्या इस sum को calculate करना है अब इस sum क्या करने के लिए आप क्या कर सकते हो आप इधर भी उपर नीचे 100 से multiply करिये ठीके सो अब यह क्या हो जाएगा मेरे लिए अगर मैं यहां भी 100 से multiply करूँ यहां तो 0 पड़ जाएगा यहां तो 0 पड़ जाएगा ठीके तो और मैं उसको पूरे को उठा कर यहां पे लाये तो X minus क्या हो जाएगा 275 X upon कितना 10,000 ठीके which is equals to 350,000 100 ठीके अब मैं क्या करता हूँ 10,000 को X से multiply करके वहाँ पर minus करता हूँ 10,000 को हाँ पर multiply करने भेजता हूँ और जो minus करके value मिलेगा उसे मैं क्या करता हूँ तो यहां पर divide करने को भेज देता हूँ ठीके और इससे क्या होगा calculate करने के बाद मुझे मेरे X का value कितना मिल जाएगा 3,60,000 तो simply यहां पर मैं क्या बोल सकता हूँ अगर देखो ध्यान देना अच्छे से बुझे पता है कि यह सम थोड़ा था 50,100 रुपीज क्या है include है फिर उसका जो मैं 2% प्रीमियम भरूंगा वो भी उसके अदर include है और उसी value का जो मैंने expenses किया उस expenses 0.75% भी included है तो इसका मतलब मुझे यहां पर simply क्या करना था तीनो value को अगर मैं plus कर दूँगा तो मुझे उतने का insurance लोग देंगे अब इसको तुम्हों साधन भाषने समझाओ ना जैसे कि समझो कि मेरा property है 300 रुपए का ठीक है और मैंने insurance ले लिया 500 रुपए का अब मैं बोलूँगा अब मैं तुम लोगों को बोल दूँ कि यहां पर 500 रुपए ही ने मैंने 300 का सी property लिया हूँ property value है मेरा मेरा 1500 रुपए क्या है premium है और 50 रुपए मेरा क्या है other expenses है तो मैं बोलूँगा कि मैं जब थीनो को मिलाई गाना तो इन तीनो को मिलाकर मेरा क्या होगा insurance value होगा तो मेरा insurance value यहां पर कितना हो जाएग? THREE HUM drive also 150 PO50 यहां पर खाय पर 500 रुपए का चिया तो यहां पर भी क्या होग रहूग? इंशॉरंस कितना हो गया 3,60,000 रुपीज का हुआ ठीक है अब इससे प्यार से तो नहीं समझा पाऊंगा ठीक है तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको ये चीज समझ गई रहेगी अब यहाँ पर ना 8 to 14 questions में आपको एक दो questions अब घर पे मिलने वाले हैं जो आप easily अच्छे तरीके से कर सकते हैं अब जैसी कि देखिए question number 9 बहुत ही easy है क्या बोला है अब property worth of rupees 4 lakh is insured with 3 company ABC मतलब 4 lakh का जो property है उस property ने 3 company से क्या किया है insurance किया हमने पता है ने कि अपना principle of contribution हम 2-3 company से ले सकते हैं एक company से 1 lakh 60 मतलब एक से policy value 1 lakh 60 एक से 1 lakh एक से 1 lakh 40 अब इलों ने वह खिला की कितना आवां रिकावर करेंगे हम हरे company से जब मेरा loss कितना हुआ है 9,000 का company एक claim कितना देगी हमारा company का claim कितना होगा 1,60,0,60 divided by 4,00 into 9,000 company B का क्या होगा 1,00, divided by 4,00, into 9,000 company C का क्या होगा 1,40,000,000 तीनों क्या करेंगे अपने-अपने policy value के यसाफ से क्या करेंगे claim को recover करेंगे या cover करेंगे तो हमें क्या करना है simply उसे calculate करकर निखालना है तो आप मुझे comment करके बताईए आप नहीं कर रहे हैं अब चलिए question number 10 में आ जाते हैं, अब car valued at rupees 8 lakh is insured for rupees 5 lakh, मतलब एक car है जो 8 lakh का है, देखो insured value और policy value same ही होता है, तो देखो एक car है जिसका property value हमारे लिए कितना है 8 lakh rupees, ठीक है, और इसको हम लोग ने insured किया, इसको हम लोग ने insured कितने का किया, 5 lakh rupees का हमने इसको क्या क्या, insured किया, अभी लोग बोल रहे है, the rate of premium is 5% less 20%, ये sentence का मतलब समझो, कि मेरा जो यहाँ पे rate of premium है ना, जो rate of premium है वो क्या है, 5% less 20% of 5%, इसका मतलब क्या होता है पता है क्या, 5% minus 1%, which is 4%, समझ रहा है क्या, इसका जब भी ये sentence आएगा ना, ये दो जगा पे देखने को मिलेगा, यहाँ पे लोग ने क्या बले कि मेरा rate of premium क्या होगा, 5% होगा, पर उसमें से 20 और कम कर दो, so 5% का 20% कितना हो जाएगा, 1% हो जाएगा ना, तो उसको और minus कर दो, तो मेरा rate of premium कितना हो गया, 4%, अब ये question समझो, how much will the owner bear including the premium, if the value of car is reduced to 60% of its value, loss 60% का नहीं हुआ है, जो car का value है, वो loss के वैसे 60% पर आ गया है, means, अब जो मेरा value है, insurance ये policy value नहीं, normal value, so normal value of मेरा जो car है, वो क्या हो गया है, 60% of 8,00,000 हो गया है, 8,00,000 का 60%, which means 4,00,000, 4,00,000 रुपीज, समझ रहा है, 4,00,000, 4,00,000 क्या हो गया, उसका अब एक normal value हो गया है, तो इसका मतलब मेरा loss कितने का हुआ, 8,00,000 की गाड़ी थी, 4,00,000 पर आ गयी ना, तो कितने का loss हुआ, 3,00,000, का मेरे लिए क्या हुआ, यहाँ पर loss हुआ है, ठीके, 3,00,000 का loss देखने को हमें यहाँ पर मिल रहा है, अभी लोग ने क्या बोला, कि बताए इसका actual loss कितना हुआ, including premium also, हो, तो देखो, मैं यहाँ पर सबसे पहले claim निकाल लू, कि मुझे पहले पता चल जाए कि इसको company ने claim कितना दिया, ठीके, तो claim के लिए क्या हो जाएगा, property value, sorry, policy value, ठीके, policy value, divide by property value, ठीके, into, जो मेरा total loss हुआ है, पहले वो निकाल ले थे, ठीके, तो देखिए, 123, 123, 123, 11, 14, means कितने का actual loss, मतलब कितने claim मिल गया उसको, 45, 20, और 40, 0, वैसे के वैसे, आ जाएंगे, साही की ने, 123, 4, तो इसका मतलब मेरो claim कितने का मिला यहाँ पर, मुझे, 2,00, रुपीज का मुझे यहाँ पर क्या मिला है, claim मिला है, because 45, 20, 1,0, और बागी के 4,0, which is 2,00, का मुझे क्या मिला है, यहाँ पर claim मिला है, अब question को समझिये, उन लोग ने क्या बोला है, कि actual loss कितने का हुआ, including premium also, so देखो, 3,20,000 का क्या है, मेरा goods था, मतलब loss हुआ था, मेरा total, 3,20,000 में से, मुझे claim कितने का मिल गया, 2,00,000 का मुझे claim मिल गया, अब 3,20,000 में से, अगर मुझे 2,00,000 मेरा वापस मिल गया, तो मेरा loss कितने का हुआ, 1,20,000 का, बट इन लोग ने क्या बोला, कि premium भी बताओ, premium को भी include करो, so premium कितना था मेरा 4%, 4% किसका, 5,00,000 का 4%, तो 5,00,000 का 4% होता है, 20,000, आप calculate कर सकते हैं, ठीक है, so 5,00,000 का 4% कितना हो जाएगा, 20,000, तो उसका normal 3,20,000 का loss हुआ, जिसमें से 2,00,000 उसे वापस मिल गया, मतलब 1,20,000 उसे अभी भी नहीं मिला, और उसने 37,70,000 बीज़ार premium भी भरा, जिसका मतलब उसका total 1,40,000 का loss हुआ, मिन्ज़ों हमारा owner है, उसने loss कितना beer किया, 1,40,000 का loss उसने क्या किया, beer किया, ओके, अब देखिए, अगले question पे आते हैं, which is 11th question पे आते हैं, अब 11th question मेरे लिए क्या है, यही वो simple simple question से, इतना कुछ नहीं है, तो देखो, 11th question में क्या, a shop and go down worth rupees 1,00,000 and rupees 2,00,000 respectively, मतलब यहाँ पर देखो, एक मेरे पास shop है, और दुसरा क्या है, गो डाउन, which means we can say warehouse, ठीक है, अब shop का property value कितना, इसको में PV लिख रहा हूँ, property value कितना है, shop का 1,00,000 रुपीज, ठीक है, और go down का कितना है, 2,00,000 रुपीज, ठीक है, अब इन लोग क्या बोल रहे हैं, agent को commission दिया जा रहा है, 12% premium का, तो पहले premium मुझे पता करना पड़ेगा, कि premium कितना है, वो हम लोग आगे जा कर देखते हैं, if the shop was insured of 80%, if shop was insured for 80%, तो जो shop है, उसका insurance, अपना insured value कितना हुजएगा, 80% मतलब कितना, 80,000, ठीक है, और जो मेरा go down है, go down कितना मेरा insured हुआ, which is 60%, मतलब क्या हो जाएगा, 1,20,000, ठीक है, मतलब total insured value मेरे लिए कितना हो गया, 2,00, तो लाग का मैंने क्या किया, हमारे goods को क्या किया, insured क्या, मतलब shop को और go down को include करके, अभी लोग ने क्या बोला है, find the agent commission given that the rate of premium was 0.8% less 20%, मतलब लोग बोल रहे हैं की rate of premium, मतलब agent को मैंने commission कितना दिया, अभी लोग ने agent commission कितना बोला था, 12%, बढ़ हमको पता हैं commission किस पर देते हैं, premium पर देते हैं, तो पहले मुझे premium पता करना पड़ेगा, और premium पता करने से पहले, मुझे rate of premium पता करना पड़ेगा ठीक है rate of premium क्या बोला है 0.8% less 20% ठीक है सही बात है 20% 0.8% less 20% मतलब 0.8% मेरा premium था अब उसमें से 20% और घटा दीजिए तो 0.8% का जो 20% होगा वो 0.16% होगा तो अब 0.8% में से अगर 0.16% घटा देंगे तो rate of premium कितना हो जाएगा 0.64% मेरे लिए हो जाएगा ठीक है अब जो हमारा premium हो जाएगा वो क्या होगा 0.64 divided by 100 into 2 lakh रुपीज ठीक है which is 0000 cancel 64 into 20 तो इस कितना हो जाएगा 0, 4 to the 8, 6 to the 2 means कितना हो जाएगा 1 to 8, 0 रुपीज समझ रहा है क्या 1 to 8, 0 रुपीज क्या हो जाएगा मेरे लिए यहाँ पर हमारा premium का value हो जाएगा अब मुझे यहाँ पर क्या निकालना है कि agent को commission कितना मिलेगा समझ रहा है क्या तो agent का अगर मैं commission निकालो तो agent का commission कितना हो जाएगा 12% of 1820 12% of 1280 which will be 153.6 153.6 रुपीज ठीक है क्या हो जाएगा 153.6 रुपीज ठीक है देखो कुछ-कुछ calculations मेरे right होते हैं बट फिरियो में उसको क्या करता हूँ वापस से correct कर ले तो because offline class में क्या होता है कि enough time होता है अराम से दिमाग को patience रखके हम क्या कर सकते है calculation आराम से discuss करके कर सकते है but online lecture में अपने हो क्या है कि फट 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 वीडियो को फटा फट आगे लेकर जाना है so calculation को थोड़ा fast करने के चकर में कभी number जिसी आप देखाएग नियो 2 लाग का आपने 20 जा लिख दिया था होता है that's the thing इसमें कोई छुपाने वाली बात नहीं सामने दिख रहा है so इसके लिए कभी कभी में थोड़ा सा cross checking के लिए क्या करता हो calculation को check कर लेता हो so देखिए इस इसाप से हमारा क्या हो गया 11 sum खतम हो गया है मतलब मेरे agent को में कितना rupees दूंगा 153.6 rupees दूंगा is 56 rupees per thousand per annum a rebate of rupees 0.75 per thousand is permitted if the premium is paid annually find the net amount of premium payable if the policy holder pay the premium annually मतलब यहां पर क्या बोला है कि एक बंदा है जो rate of premium on a policy मतलब policy कितने का है 1 lakh rupees का policy है जिसका वो premium कितना भरेगा 56 rupees of per thousand मतलब हर thousand पे वो क्या करेगा 56 rupees क्या करेगा premium भरेगा बट उसको कितने का rebate मिल गया and rebate of rupees 0.75 per thousand is permitted अब देखिए सबसे पहले मेरे को यहां पर समझना पड़ेगा कि मेरा यहां पर premium कितना है ठीक है तो premium क्या हो जाएगा पता है 56 rupees का 0.75 per thousand ठीक है means 56 rupees का 0.75 अब यहां पर गलती क्या करते पता है क्या हम लोग 56 में से ना directly 0.75 ना minus कर देते हैं ठीक है इसके वज़े से हमें wrong मिल जाता है बट इलोग ने क्या बोला कि 0.75 per thousand क्या होगा less होगा if we pay annually तो हमें क्या निकालना पड़ेगा पता है क्या 56 rupees का 0.75 per thousand निकालना पड़ेगा जो हमें क्या मिलेगा यहां पर 0.042 ठीक है अब देखी rebate का मतलब साधन भाषे ने बोलो तो discount जैसा हम बोल सकते हैं ठीक है तो इसका मतलब इसको premium कितना भरना पड़ेगा original premium जिसको भरना पड़ेगा which is 56 minus 0.042 which will be 55.958 ओके means उसको जो premium है वो कितना भरना पड़ेगा 55.958 per thousand ठीक है तो इसका मतलब अब premium इसका जो overall जो एक लाग रुपय है ठीक है so एक लाग रुपय का इसको premium कितना भरना पड़ेगा 55.958 divided by thousand because per thousand पे वो 55.958 भरेगा न ठीक है so देखो 3030 cancel 20 decimal को वहाँ ढकेल देगा which will be 55.95.8 रुपीज ठीक है means जो हमारा वेक्ती है वो क्या करेगा 55.95.8 रुपीज क्या करेगा हमेशा वो annually भरेगा ठीक है चलिए मैं पहली बोल रहा हूं में let assume वो सब के ताम जाम में नहीं पड़ रहा हूं ठीक है आप लोग को directly solution समझा रहा हूं अब 13th question आपके लिए homework है मुझे बताईए बहुत ही चिंदी question है बस इतना बड़ा question देखे ना बच्चे ढर जाते क्या रहे सरीका हो गया ठीक है बहुत ही simple question है इतना कुछ में हाब बोलते ना हुआ जैसा कुछ नहीं है अब 14th question आपके चिंदी question ओरली ही समझा देखे तो आप लोग को क्या बोला है person take a life policy for 2 lakh for a period of 20 years मतलब उसने 2 lakh का policy लिए life policy जो 20 साल के लिए लिया but he paid premium for 10 years during which bonus was declared at an average rate of 20 per year per thousand ठीक है मतलब उसने क्या किया 2 lakh उसने 20 साल के लिए लिया था मतलब उसने 10 साल में कितना भरा रहेगा एक लाग रुपया भरा रहेगा तो उसको 10 साल अगर बंद कर देगा तो उसको एक लाग रुपया तो मिल रहे है मतलब एक लाग तो fix हो गया बट उनलोग ने उसके बाद क्या बोला की पड़ उनलोग ने बोला कि उसको on an average rate पर 20 रुपया पर 1000 पर मिलेगा मतलब जितने भी 1000 उसने भरा है न ठीक है उस पर क्या मतलब जितने भी 1000 का उसका decided हुआ था means 2 lakh ओके उसका उसे क्या मिलेगा 20 रुपीज पर 1000 पर मिलेगा इसका मतलब उसे कितना मिलेगा total 4000 रुपय yearly मिलेगा ठीक है और उसने कितने साल तक policy भरा उसने 10 साल तक मतलब 10 साल का उसका bonus कितना हो जाएगा 40,000 रुपीज 40,000 को उसके क्या होगा 10 साल का bonus होगा और उसने 10 साल भरा था तो उसका 1 लाग रुपे है तो उसको 10 साल बात कितना पैसा मिलेगा 1,40,000 रुपीज सिंपल चिंदी याद रखना 20 रुपीज पर थाउजन बोलेंगे ना कवी भी तो 20 अपॉन थाउजन करनेगा 20% बोलेंगे मिन्स 20 रुपीज पर 100 होता है ये चीज याद रखना ठीक है 20 रुपीज पर 10,000 बोला तो 20 अपॉन 10,000 ठीक है तो ये चीज़ों पर ध्यान देनेगा ओके तो देखिए इसी के असा नमारा पहला एक्साइस खतम होता है इसमें तो कैलकुलेशन क्या था थोड़ा सा कम था अब जो अगला आने वाला है अगला एक्साइस उसमें सिर्फ कैलकुलेशन ही कैलकुलेशन देखने को मिलेंगे तो उसमें मैं कुछ sums आपको दूँगा, कुछ sums महक करूँगा विकोज मैं आपको सिर्फ main formula समझना है अगर formula समझ गया, फिर तो कोई tension ही नहीं है आप easily क्या कर सकते हो, sum को solve कर सकते हो, ठीक है तो चलिए इसी के साथ insurance का तो topic खतम हुआ है means first exercise 2.1 खतम हुआ अब 2.2 थोड़ा formula समझा कर चालू करेंगे next वीडियो में till then ध्यान रखें और वीडियो को like, share, subscribe करें and thank you for watching, great upgrade, शुक्रिया